हेलो एवरीवन वेलकम टू आर चैनल टार्गेट स्टडी पॉइंट मैंने हाँ पांडे तो ये फिल्ट जप्टर का नेक्स्ट जो दो टॉपिक है ऑक्टेन नंबर और सीटेन नंबर जो की काफी ज्यादा इंपोर्टेंट है ऑक्टेन संख्या और सीटेन संख्या तो उसको क्राम यहां पर जब गैसुलीन वेपर्स्ट का मतलब होता है जो पैटरोल की वैपर्स और जब इन्टरनल कमबस्षन में जब फियोल जलता है तो जलने पर क्या होता है कि जो गैसुलीन की वैपर्स होती है और जो एयर होती है इनके बीच में रियक्षन होने लगती है इनके बीच में रियक्षन होने की वज़े से क्या होता है कि जो पिस्टन जो सिलेंडर में जो पिस्टन लगी होई होती है उस पिस्टन में जो है वो पिस्टन जो है वो आपन डाउन जो है वो produce होने लगता है जिसकी वज़े से खट-खटाने की आवाज आती है तो उसी खट-खटाने की जो rattling sound होती है उसी sound को हम बोलते हैं knocking knocking मतलब अपस photon तो knocking एक मतलब अच्छी process नहीं मानी जाती है जिससे engine की energy काफी जादा खर्च होती है तो इस वज़े से knocking को reduce करने के लिए या खतम करने के लिए कुछ ऐसे substance मिलाए जाते हैं जिसकी वज़े से knocking मतलब जो खट-खटानी की आवाज है वो नहीं होती है तो उन substance को हम बोलते है anti-knocking agent तो जैसे कि anti-knocking agent में tetraethyl lead हो गया इसको short में tel भी बोलते हैं ये इसका formula दिया हुआ है तो ये भी एक number में जो one mark के question आते हैं वो इसी तरीके के ही आते हैं कभी-कभी पूछ लेते हैं कि जो anti-knocking agent का कोई example बताई है ये tel की full form बताई है तो आपको ये जरूर पता होनी चाहिए full form तो एक बारी मैं फिर से आपको explain करती है जैसे कि ये मैंने underline कर रखा है पहले सही तो दिय हुए है जो definition main जो knocking की definition है वो ये दिय हुए है कि due to sudden expansion of gases the rattling sound produced by the piston is called knocking मतलब जो gasoline vapors और air इनकी जब reaction होती है तो उनकी वज़े से gasे बनती है और gasों का जो अचानक प्रसार होता है मतलब gasों का जो sudden expansion होता है जिसकी वज़े से जो rattling sound है मतलब piston के थूँ जो rattling sound खटखटानी की आवाज जो होने लगती है उसी process को बोलते है knocking तो फिर से एक बार समझ लिजएगा कि जो internal combustion engine है मतलब जो आंतरिक दहन इंजन है तो आंतरिक दहन इंजनों में जब petrol जलता है जलता है under pressure by spark मतलब जो इस पार्क के थूँ जब जलता है तो जलने की वज़े से क्या होता है कि जो gasों का mixture होता है गैसे बनने लगती है और गैसे बनने की वज़े से जो piston है, piston में खटखटाने की आवाज होने लगती है और खटखटाने की जो आवाज है उसी rattling sound को ही बोलते है knocking इस knocking process को कम किया जा सकता है कैसे अकर इसमें हम कुछ substance मिला दे जैसे की tetraethyl lead मिला सकते है तो tetraethyl lead मिलाने से क्या होगा कि जो knocking है वो reduce हो जाएगी या फिर कम हो जाएगी तो इसको हम बोलते है anti knocking agent knocking के बाद जो main topic है octane number और c10 number इनको explain कर देती हूँ तो जो octane number है octane एक hydrocarbon होता है isoctane ये structure दिया हुआ इसको इसका दूसरा नाम 224 trimethyl pentane भी है तो इसी के base पर ये octane number जो है ये एक जो पेट्रोल होते है पेट्रोल की जो प्रापर्टी होती है प्रापर्टी को show करने के लिए octane number जो है वो दिया गया है तो octane number जो है octane number क्या show करता है जो anti knocking property होती है मतलब जो इसका main point है वो आपको ध्यान रखना है कि anti knocking property of the fuel और fuel से यहां मतलब है petrol के लिए क्योंकि octane number जो है mostly petrol के लिए ही दिया जाता है कभी कभी question ऐसे भी आजाता है कि petrol की property को हम किस से measurement करते हैं तो आपको वहाँ पे octane number के बारे में ही explain करना है तो octane number क्या है जो anti knocking property मतलब जो अपस 4 रोधी गुड़ होता है जो कि अभी मैंने आपको topic knocking के बारे में बताया था तो उसी को show करता है यह octane number मतलब जो अच्छा fuel होगा उसकी octane संख्या जो है वो जादा होगी मतलब जितनी जादा octane संख्या होगी उतना ही जादा अच्छा fuel माना जाएगा तो यहाँ पर दो मतलब जो octane number है उसको explain करने के लिए दो hydrocarbon लिए गए हैं एक है 224 trimethyl pentane इसको हम iso octane बोलते हैं इसको अगर हम जब burn करते हैं तो इसमें बिल्कुल knocking नहीं होती है तो इसमें जो knocking बिल्कुल भी नहीं होती तो इस वज़े से इसका जो anti-knocking property है वो 100 मानी जाती है मतलब जो अपस 4 रोदी गुण है वो iso octane का 100 माना जाता है वहीं पर जो दूसरा hydrocarbon लिया गया है normal heptane तो normal heptane जो यह बहुत जादा knock करता है मतलब इसके burn होने पर इसके जलने पर काफी तेज जो है वो knocking process होती है तो knocking जादा होने की वज़े से इसका जो octane संख्या है वो ली जाती है 0 कभी कभी यह भी एक number में question पूछ लिया जाता है कि जो octane जो isoctane है उसका octane number कितना है तो आपको ध्यान रखना है कि isoctane का octane number 100 और जो normal heptane है उसका octane number 0 मना जाता है तो isoctane और normal heptane मतलब जो isoctane दिया हुआ है और normal heptane इन दोनों के mixture में जितना percentage isoctane का होगा तो वही उस fuel की octane number कहलाती है octane संख्या कहलाती है मतलब प्रापर्टी जो fuel की प्रापर्टी जो है वो isoctane और normal heptane के में जो isoctane का percentage है उससे उसकी प्रापर्टी अंटी नॉकिंग प्रापर्टी मैच करती हूँगी तो वही उसकी octane संख्या यानि की octane number कहलाती है तो इसकी मैं definition भी आपको पता देती हूँ तो यह definition दी हुई है यही है आपको मैंने explain भी क्या है the percentage of isoctane in a mixture of isoctane and normal heptane which matches the knocking property of any fuel is called octane number of the fuel मतलब जो percentage है isoctane और normal heptane का percentage है उसकी प्रापर्टी जो है वो fuel की प्रापर्टी से मैच करती है तो वही उसका fuel का octane number कहलाता है या फिर यह कह सकते हैं कि जो isoctane और normal heptane का जो percentage होगा जैसे for example कि 80% isoctane है और 20% normal heptane है तो इन दोनों के mixture में जो knocking property होगी वही same fuel की भी knocking property होगी तो वही उसका octane number कहलाएगा मतलब 80% isoctane और 20% normal heptane का मतलब कि उसकी octane संख्या 80 हो गई यानि कि octane संख्या जो है वो 80 यानि कि 80 होगी उसकी तो ये था octane number इसी तरीके से दूसरा कि topic है वह है cten number cten number का मतलब होता है जैसे कि जो petrol की property को हम जो show करते हैं octane number से सेम उसी तरीके से जो diesel की property है diesel की property को हम show करते हैं cten number से तो ये जो cten number है ये diesel की इगनीशन property को शो करता है, जो main point है, वो आपको दोनों ही topic कि याद रखने हैं, कि petrol की knocking property को शो करता है, octane number और diesel की ignition property यदिक जोलन गोड से मतलब है, कि diesel का जलना जलने से मतलब है, आग पकड़ने से, कि या avere complete certificate जाना तो जैसे ही जितनी जल्दी डीजल आग पकड़ता है उतना ही अच्छा माना जाता है यानि कि डीजल का जो इगनीशन है जितनी जल्दी होगा उतना ही डीजल अच्छा माना जाता है तो यहां पर आपको ध्यान रखना है कि सीटेन निंबर क्या शो करता है होना तो वो तुरंत जल्दी मतलब नहीं होता है तो इसलिए जल्दी होना चाहिए तो जो अच्छा डीजल होता है वो जल्दी जलता मतलब जितनी जल्दी जलेगा उतना ही अच्छा डीजल माना जाता है तो यहां पे भी सेम ऑक्टेन नमबर की तरह दो लिए गए हैं तो है हाइट्रोकार्वन जिसमें से एक है सीटेन दिया हुआ सीटेन का मतलद कि इसको हम हैक्जाडीकन के नाम से भी जानते ये भी एक नमर में क्वेश्टन जो माना जाता है और जो सीटेन है सीटेन का सीटेन नंबर जो हो 100 माना जाता है क्योंकि जब सीटेन बर्न होता है तो सीटेन तुरंत इगनाइट हो जाता है मतलब यह जो है इसका इगनीशन तुरंत हो जाता है तो इसका सीटेन नंबर 100 माना जाता है और इगनीशन डिले जो इसका काफी ज्यादा होता इग्राइशन डिलनी तो तो इसका जो सीसेड़ नंबर है वो जिरो माना जाता है तो सीम उसी तरीके से जैसे कि आपकशान नंबर में पड़ा है कि सीड़ और वन अंब personally उन दोनों के percentage में माल लिया कि 80% है C10 और 20% है 1-methyl naphthalene तो यानि कि C10 number इसका क्या हो जाएगा 80 हो जाएगा तो इन दोनों की mixture में जो इनकी property ignition property जो है fuel से match करती होंगी वही उसका C10 number कहलाएगा C10 संख्या कहलाएगी तो इसकी भी definition आपको पता देती हूँ यहां जैसे की दिया हुआ है कि the percentage of C10 in a mixture of C10 and 1-methyl naphthalene which has same ignition characteristic as diesel fuel is called C10 number मतलब जो C10 और 1-methyl naphthalene का mixture होता है उसमें जो उनका C10 का percentage होता है C10 का जो percentage होता है उसकी same ignition characteristic मतलब जो उनका जोलन गुड होता है वो diesel fuel के समान होता है तो वह ही उसकी C10 संख्या कहलाती है जैसे कि अभी यह मैंने example आपको बताया है C10 number of diesel oil 80 means मतलब अगर किसी fuel का मतलब diesel fuel का जो C10 number है वो अगर 80 दिया हुआ है तो 80 का मतलब यह हो गया कि इनकी जो property उस diesel fuel की property जो है वो match कर रही है उसकी जो गोड है वो match कर रहा है mixture of 80% C10 and 20% 1-methyl naphthalene मतलब 80% C10 और 20% 1-methyl naphthalene के मिशरण की जो C10 संख्या होगी उसी से ही diesel fuel की property match कर रही होगी तो उसका मतलब यह हो गया कि उसका diesel fuel का C10 संख्या C10 number 80 होगा तो आपको यह main definition याद रखनी है और साथ में जो दोनों ही hydrocarbon दोनों octane number और C10 number में दिये हुए है जैसे कि octane number में isoctane और normal heptane दिया हुआ है तो उनको ध्यान रखना है और C10 number में C10 और 1-methyl naphthalene दिया हुआ है उनको ध्यान रखना है इसके अलाबा कभी कभी जो एक number में question पूछ लिए जाते हैं तो जैसे कि या दिया हुआ है कि C10 number of a fuel can be improved by the addition of alkyl nitrides अलब जो diesel का अगर हम C10 number बढ़ाना चाहें क्योंकि C10 number अगर जादा होगा उतना ही अच्छा fuel होगा तो उसमें alkyl nitrides अगर मिला देते हैं तो C10 संख्या बढ़ जाती है और इसी तरीके से octane number जो है octane number को बढ़ाने के लिए क्या करते हैं इसमें tetraethyl lead मिला देते हैं तो आई होप आपको ये octane number, c10 number और जो knocking और anti knocking topic clear हो गए होगे अगर कोई doubt हो तो आप comment करके भी पूछ सकते हैं थैंक यू फॉर वाचिंग दिस वीडियो